नमस्कार, आपका हमारे news channel UK 24 news में स्वागत है। खटीमा में ट्रेन से कटकर महिला की मौत, एक महीने में तीसरी घटना। खटीमा में एक माह के भीतर ट्रेन से कटकर तीसरी मौत का मामला सामने आया है। ताजा मामला टेढ़ा घाट के पास रेलवे ट्रैक का है, जहां एक महिला ट्रैक पर पैदल चल रही थी। इस दौरान सामने से आ रहे ट्रेन से कटकर उसकी मौत हो गई। सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। कलयुगी मां की करतूत, बच्ची को जन्म देकर सड़क पर छोड़ा, जाने आगे क्या हुआ। पहाड़ों की रानी मसूरी में मां की ममता को शर्मसार करने वाली ममता सामने आई है। यहाँ एक कलयुगी मां एक मासूम बच्चे को मसूरी देहरादून मार्ग पर कोलू खेत के पास छोड़कर चली गई। बताया जा रहा है कि यह नवजात बच्ची कोलू खेत चेक पोस्ट के पास सड़क किनारे कपड़े में लिपटी थी। जब लोगों ने मौके पर जाकर देखा तो बच्ची जिंदा मिली, जिसकी सूचना उन्होंने तत्काल पुलिस को दी। सूचना पर पहुंची पुलिस ने नवजात को अपने कब्जे में लिया और उसे दूध पिलाया, जिसके बाद उसे तत्काल देहरादून भेज दिया गया। सड़कों पर उतरा जनसैलाब, पुरानी पेंशन बहाली के लिए सरकार को दी चेतावनी। हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव में पुरानी पेंशन बहाली के मुद्दे ने अहम भूमिका निभाई थी। सरकार बनते ही कांग्रेस सरकार ने लागू भी कर दी। इस तरह अन्य राज्य भी पुरानी पेंशन स्कीम को लागू करने का संकल्प ले चुके हैं। लिहाजा अब उत्तराखंड में पुरानी पेंशन बहाल करने की मांग तेज होती जा रही है। आज हल्द्वानी में ओपीएस की मांग को लेकर जन सैलाब उमड़ा। कर्मचारियों का साफ कहना था कि सरकार पुरानी पेंशन बहाल करे, नहीं तो उसका परिणाम आगामी लोकसभा चुनाव को देखने को मिलेगा। सीएम पुष्कर सिंह धामी ने कार्यक्रम में की शिरकत, हर की पैड़ी कॉरिडोर पर कही ये बात। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी हरिद्वार दौरे पर एक कार्यक्रम में शिरकत करने पहुंचे, जहां सीएम धामी ने हरिद्वार स्कूल ऑडिटोरियम में भारतीय जनता पार्टी के बिश्नोई मोर्चा द्वारा कराए गए प्रबुद्ध जन सम्मेलन में प्रतिभाग किया। इस दौरान सीएम धामी ने कहा, काशी कॉरिडोर की तर्ज पर हरिद्वार में भी हर की पैड़ी कॉरिडोर बनाया जाएगा, जिसके विस्तृत रूप से डीपीआर तैयार की जाएगी, जिसमें सभी के सहयोग से दिव्य और एक नया हरिद्वार का निर्माण कार्य प्रारंभ होगा। हर की पैड़ी के निर्माण को लेकर सभी के सुझाव लिए जाएंगे। आपसी संघर्ष में टस्कर हाथी घायल, डॉक्टरों की टीम को बुलाया गया। हरिद्वार राजाजी टाइगर रिजर्व क्षेत्र में दो हाथी आपस में भिड़ गए, जिसमें एक टस्कर हाथी बुरी तरीके से घायल हो गया। काफी चोटिल होने की वजह से हाथी चल भी नहीं पा रहा था। देहरादून से पशु चिकित्सक बुलाया गया। फिलहाल राजाजी टाइगर रिजर्व और हरिद्वार वन प्रभाग के अधिकारी हाथी पर नजर बनाए हुए हैं। एनजीटी के नियमों का उल्लंघन करने वाले होटल और ईंट भट्टे होंगे बंद। Uttarakhand pollution control board NGT के नियमों का उल्लंघन करने वाले होटल और ईंट भट्टे को बंद करने जा रहा है, जिसके लिए कवायद शुरू हो गई है। लोन दिलाने के नाम पर दो लाख की ठगी, दो महिलाओं की तलाश में जुटी पुलिस। धर्मनगरी में ठगी के मामले दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं। ताजा मामला सिडकुल थाना क्षेत्र से सामने आया है, जहां एक सिक्योरिटी गार्ड से प्रधानमंत्री मुद्रा लोन योजना के तहत 10 लाख का लोन दिलाने के नाम पर दो दशमलव तेरह लाख रुपए की ठगी कर दी गई। पुलिस ने दो महिलाओं के खिलाफ धोखाधड़ी का मुकदमा दर्ज करते हुए मामले की जांच शुरू कर दी है।
उद्योग की राह आसान करने की कोशिश में जुटा पर्यावरण विभाग, रजिस्ट्रेशन में उत्तराखंड अव्वल। उत्तराखंड में प्लास्टिक पैकेजिंग इंडस्ट्री की मुश्किलों का आसान करने के लिए उत्तराखंड पर्यावरण विभाग जुटा हुआ है। इसके लिए ऐसी इंडस्ट्री के साथ बेहतर समन्वय स्थापित करने से लेकर तमाम जरूरी जानकारियों को साझा करने तक के प्रयास भी किए जा रहे हैं। शायद यही कारण है कि उत्तराखंड केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ईपीआर वेबसाइट में रजिस्ट्रेशन को लेकर उत्तर भारत में नंबर वन हो पाया है। चिड़ियापुर बॉर्डर के समीप तेज रफ्तार कार कंटेनर से टकराई, दो युवकों की मौत। धर्मनगरी हरिद्वार में तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला है। श्यामपुर थाना क्षेत्र में तेज रफ्तार कार कंटेनर से टकरा गई। इस हादसे में दो युवकों की मौके पर ही मौत हो गई। बताया जा रहा है कि हरिद्वार की तरफ से बिजनौर की तरफ से जा रहे एक कंटेनर से बिजनौर की तरफ से आ रही कार की जोरदार टक्कर हो गई। टक्कर इतनी जबरदस्त थी कि कार के परखच्चे उड़ गए। इसके साथ ही उसमें दो बैठे युवकों की मौके पर ही मौत हो गई। कोश्यारी ने शिष्य धामी की जमकर की तारीफ, सक्रिय राजनीति में वापसी से किया इनकार। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के राजनीतिक गुरु भगत सिंह कोश्यारी ने अपने शिष्य की जमकर तारीफ की और कहा कि वह अच्छा काम कर रहे हैं। वहीं महाराष्ट्र के पूर्व राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने सक्रिय राजनीति में वापसी की संभावना को सिरे से निकालते हुए कहा कि वे उत्तराखंड को आत्मनिर्भर बनाने के लिए काम करना जारी रखेंगे। महाराष्ट्र के राज्यपाल पद से इस्तीफा देने के बाद पहली बार मीडिया से संवाद करते हुए कोश्यारी ने कहा कि उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के समक्ष इस्तीफा देने की इच्छा जताई थी, क्योंकि वह बार बार यात्रा करने के कारण थक गए थे। हर की पौड़ी कॉरिडोर बनाने की कवायद तेज, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर होगी हरिद्वार की पहचान। उज्जैन और काशी विश्वनाथ मंदिर के तर्ज पर हरिद्वार में भी हर की पैड़ी कॉरिडोर बनाने की कवायद तेज हो गई है। कॉरिडोर बनाने के प्रस्ताव को उत्तराखंड सरकार ने कैबिनेट में मंजूरी दे दी है। हर की पैड़ी कॉरिडोर बनने के बाद किस तरह के शहर में परिवर्तन होंगे, इसको लेकर शहरवासियों में असमंजस की स्थिति बनी हुई है, जिसको लेकर हरिद्वार जिलाधिकारी विनय शंकर पांडे ने कहा कि कॉरिडोर बनाने का मकसद किसी को उजाड़ने का नहीं, बल्कि हरिद्वार की पहचान अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बनाना है। जंगल से निकलकर बिल्केश्वर मंदिर रोड पर आया घायल हाथी, राहगीरों में मची अफरा तफरी। हरिद्वार में बिल्केश्वर मंदिर जाने वाली बाईपास रोड पर रविवार को जंगली हाथी आने से हड़कंप मच गया। सूचना मिलते ही वन विभाग राजाजी पार्क प्रशासन की टीम मौके पर पहुँची। हाथी काफी देर तक सड़क पर खड़ा रहा, जिसके चलते राहगीरों में अफरा तफरी का माहौल रहा। बताया जा रहा है कि दो हाथियों की लड़ाई में हाथी घायल हो गया और भटकते हुए बाईपास रोड पर पहुँच गया। वन कर्मियों द्वारा हाथी को भगाने का प्रयास किया गया, लेकिन घायल होने के कारण वह एक जगह पर ही खड़ा रहा, जिसके चलते मौके पर डॉक्टरों की टीम को भी बुलाया गया। पूरन की कला की चर्चा से बागेश्वर का नाम रोशन, बोले पीएम, उत्तराखंड की लोक विधा में फूकी नई जान। बागेश्वर के दृष्टिबाधित लोक विधा के जानकार पूरन सिंह राठौर का नाम रविवार को राष्ट्रीय फलक पर छा गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मन की बात कार्यक्रम में उस्ताद बिस्मिल्लाह खां युवा पुरस्कार विजेता पूरन सिंह राठौर की कला का जिक्र करते हुए कहा कि उन्होंने उत्तराखंड की लोक विधा में नई जान फूकी है।
कर्मियों को बर्खास्त करने के मामले में विधानसभा सचिवालय से जवाब तलब, 31 मार्च को सुनवाई। हाईकोर्ट ने विधानसभा सचिवालय से बर्खास्त कर्मचारियों के मामले की सुनवाई के बाद याचिकाकर्ताओं के संशोधित प्रार्थना पत्र को स्वीकार करते हुए विधानसभा सचिवालय को इस पर दो सप्ताह के भीतर अतिरिक्त जवाब पेश करने के लिए कहा है। मामले की अगली सुनवाई इकतीस मार्च को होगी। निष्कासित कर्मचारियों ने संशोधित प्रार्थना पत्र के माध्यम से विधानसभा की जाँच रिपोर्ट की चुनौती दी थी। इसमें कहा गया कि 2001 से 2015 तक की नियुक्तियाँ भी अवैध है, लेकिन 2016 से 21 तक हुई नियुक्तियों की ही जाँच की गई, जो अवैध पाई गई। इसी आधार पर उन्हें निष्कासित किया गया। याचिकाकर्ताओं का कहना था कि जाँच के बाद उन्हें सुनवाई का मौका नहीं दिया गया, उसके साथ भेदभाव किया गया। यह प्राकृतिक न्याय के विरुद्ध है। वरिष्ठ न्यायमूर्ति मनोज कुमार तिवारी की एकल पीठ के समक्ष मामले की सुनवाई हुई। मामले के अनुसार बर्खास्तगी के आदेश को बबीता भंडारी, भूपेंद्र सिंह बिष्ट, कुलदीप सिंह व 102 अन्य एकल पीठ के समक्ष याचिका दायर कर कहा था कि विधानसभा अध्यक्ष की ओर से लोकहित को देखते हुए उनकी सेवाएँ सत्ताईस, अट्ठाईस व उनतीस दिसंबर 2022 को समाप्त कर दी थी। डकैती कांड में बरी हुए सात बांग्लादेशी वीजा उल्लंघन में मिली पाँच पाँच साल की सजा। डकैती के दो मामलों में न्यायालय ने सात बांग्लादेशियों समेत आठ लोगों को बरी किया, जबकि सातों बांग्लादेशियों को अवैध रूप से भारत में रहने का दोषी मानते हुए पाँच पाँच साल की सजा सुनाई। तृतीय अपर सत्र न्यायाधीश चंद्रमणि राय की कोर्ट ने दोषियों पर दस दस हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया है। घटना के बाद से सभी दोषी जेल में हैं। जोशीमठ नरसिंह मंदिर मार्ग पर फूटी जलधारा, एक घंटे से लगातार बह रहा पानी, दहशत। जोशीमठ नरसिंह मंदिर मार्ग पर एक बार जलधारा फूट गई है। जलधारा के फूटने से यहाँ लोगों में दहशत है। पिछले एक घंटे से यहाँ लगातार पानी बह रहा है। मंडप पर ससुराल वालों ने मांगा दस लाख का दहेज, शादी तोड़ने की धमकी दी तो दुल्हन पहुँची थाने। दहेज में दस लाख लेने के बाद भी लड़के वाले और दस लाख रुपए की मांग कर रहे हैं। पैसे न देने पर शादी तोड़ने की धमकी दे रहे हैं। पुलिस ने पीड़िता की तहरीर पर चार लोगों के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कर जाँच शुरू कर दी है। आईटीआई पुलिस को दी तहरीर में राजपुर केसरिया ठाकुर द्वारा निवासी मानसी विश्नोई पुत्री राजीव विश्नोई ने बताया कि 21 फरवरी 2023 को उसकी शादी आवास विकास निवासी अमन विश्नोई के साथ तय हुई। विवाह स्थल पर जयमाला रस्म के बाद दूल्हे अमन विश्नोई, उनकी माता देवल विश्नोई, पिता सत्येंद्र विश्नोई व उनके भाई साकेत ने 10 लाख रुपए की मांग रखकर बारात वापस ले जाने की धमकी दी। समझाने पर अमन व उसके परिवार वाले भड़क उठे। उसे व उसके रिश्तेदारों के साथ गाली गलौज व मारपीट पर उतारू हो गए। दाखिलों में फर्जीवाड़े पर लूसेंट इंटरनेशनल स्कूल की बारहवीं की मान्यता खत्म, सीबीआई ने पकड़ा था मामला। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने फर्जी दाखिले करने वाले मांडूवाला स्थित लूसेंट इंटरनेशनल स्कूल की बारहवीं की मान्यता खत्म कर दी है। अब यह स्कूल केवल दसवीं तक के बच्चों को ही पढ़ाएगा। सीबीएसई ने स्कूल प्रबंधन को आदेश दिया कि वह इस सत्र में पढ़ रहे ग्यारहवीं के बच्चों को किसी अन्य स्कूल में शिफ्ट कराएँ। एकल महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए प्रोजेक्ट पर 50 प्रतिशत सब्सिडी देने की तैयारी। एकल महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए राज्य सरकार एक लाख रुपए तक की योजनाओं पर 50 प्रतिशत सब्सिडी देने की तैयारी में है। इससे पशुपालन, मत्स्य पालन, कंप्यूटर प्रशिक्षण, मसाला उद्योग, मिलेट सहित विभिन्न क्षेत्रों में स्वरोजगार के लिए बढ़ावा मिलेगा। महिला सशक्तिकरण एवं बाल विकास विभाग की ओर से इसका प्रस्ताव तैयार किया जा रहा है।
उत्तराखंड से संबंधित ऐसी ही खबरें पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक व सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।